जय हिंद साथियों, daily current affairs के इस सेशन में आपका स्वागत है और ये सीरीज़ आज से स्टार्ट हो रही है जो हर सुबह आपको प्रतिदिन आठ बजे मिलेगी। एक बात को ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्रश्नों की ही बात होगी, ज़्यादा प्रश्नों को रखकर यहाँ पर वीडियो की लेंथ नहीं बढ़ानी हमें। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम बढ़ते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आज का हमारा है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा वाई ब्रेक ऐप को लॉन्च किया गया है? किस मंत्रालय द्वारा वाई ब्रेक ऐप को लॉन्च किया गया है? तो साथियों आपको बता दें कि जो आयुष मंत्रालय है इसके द्वारा ही वाई ब्रेक ऐप को लॉन्च किया गया है। अगर आपसे पूछता है आयुष मंत्रालय किसके हाथ में है, तो ये मंत्रालय जो है वो सर्बानंद सोनोवाल के हाथ में है, आयुष मंत्रालय। और एक बात कर दें कि सर्बानंद सोनोवाल के साथ के पास जो है वो बंदरगाह जहाजरानी मंत्रालय भी है। ठीक है, बात करें अगर सहकारिता मंत्रालय की, तो सहकारिता मंत्रालय हमारे अमित शाह के पास है, अमित शाह जी के पास है। और अमित शाह जी के पास होम मिनिस्ट्री यानी कि गृह मंत्रालय भी है। ठीक है, और अगर बात करेंगे सामाजिक न्यायिक और अधिकारिता अधिकारिता मंत्रालय की, तो ये वीरेंद्र कुमार के पास है। और रेल मंत्रालय की बात करें तो अश्विनी वैष्णव के पास है। किसके पास है? अश्विनी वैष्णव के पास है रेल मंत्रालय। और इसको लॉन्च कब किया गया? तो साथियों इसको लॉन्च किया गया उनतीस अगस्त को, उनतीस अगस्त को। और अगर उनतीस अगस्त की बात करें तो उनतीस अगस्त को ही खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनतीस अगस्त को ही मेजर ध्यानचंद जो कि हॉकी के जादूगर थे, उनका जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, सारे प्रश्नों को कवर करेंगे तो एक प्रश्न को फिर से इस बार पढ़ लेंगे इसको हम लोग। हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा वाई ब्रेक ऐप को लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयुष मंत्रालय द्वारा वाई ब्रेक ऐप को लॉन्च किया गया है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, यूएन ने हाल ही में किसके सहयोग से यूनाइटेड अवेयर प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? यूएन ने यानी कि यूनाइटेड नेशन ने किसके सहयोग से यूनाइटेड अवेयर प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका भारत की मदद से। किसके सहयोग से? भारत के सहयोग से यूनाइटेड अवेयर प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर किस मिशन को लॉन्च किया है? पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर किस मिशन को लॉन्च किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा साथियों राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन। किसको? राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन को लॉन्च किया है पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, उनतीस अगस्त 2021 को, जैसे सभी को पता है खेल दिवस होता है, को राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर किस ऐप को लॉन्च किया गया है? इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे क्योंकि खेल दिवस की बात है तो हमें लगेगा कि खेलो इंडिया खेलो भारत या इन सब में कोई हो सकता है, लेकिन एक्चुअली में साथियों उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा इसका फिट इंडिया ऐप। किस ऐप को लॉन्च किया गया है? फिट इंडिया ऐप को लॉन्च किया गया है। और आपको बता दें कि खेल मंत्री कौन है, तो खेल मंत्री अनुराग ठाकुर है, जो कि पहले बीसीसीआई के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। अनुराग ठाकुर हैं और अनुराग ठाकुर के पास केंद्रीय युवा मामले भी हैं, केंद्रीय युवा मामले भी इन्हीं के अंतर्गत आते हैं। तो दो क्वेश्चन हमारे क्लियर हो गए यहाँ से कि राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर किस ऐप को लॉन्च किया गया, फिट इंडिया ऐप को। दूसरा क्वेश्चन, खेल मंत्री अनुराग ठाकुर हैं, अनुराग ठाकुर के पास युवा मामले मंत्रालय भी है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस खिलाड़ी ने पैरालंपिक 2020 में सिल्वर मेडल जीता है? किस खिलाड़ी ने पैरालंपिक 2020 में, यानी कि सबसे पहला जो सिल्वर जीता था, पहला मेडल जीता है Paralympic Tokyo Olympic Tokyo Paralympic games में, तो वो जीता है आपकी भाविना बेन पटेल ने, जिसको भाविना पटेल के नाम से भी जाना जाता है। पूरा नाम इनका भाविना बेन पटेल है। ये टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं, इन्होंने पैरालंपिक 2020 में सिल्वर मेडल जीता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में टोक्यो पैरालंपिक में किस भारतीय निशानेबाज ने स्वर्ण पदक जीता है? किस भारतीय निशानेबाज ने स्वर्ण पदक जीता है? तो साथियों बता दें कि स्वर्ण पदक जीता है अवनी लेखरा ने। अवनी लेखरा ने स्वर्ण पदक जीता है, वो भी निशानेबाजी में। जितने भी नाम आपको दिए हैं, भाविना पटेल, योगेश, देवेंद्र झाझरिया, इन सभी ने मेडल अपने नाम किया है। और टोक्यो पैरालंपिक की जो शुरुआत है वो टोक्यो ओलंपिक से भी बेहतर हुई है, क्योंकि अभी तक इसमें दो गोल्ड चार सिल्वर, ध्यान से सुनिएगा साथियों, अभी तक इसमें दो गोल्ड चार सिल्वर और दो ब्रॉन्ज आ चुके हैं अभी तक पहले से ही, यानी कि कुल आठ मेडल भारत के खाते में आ चुके हैं। अभी जल्दी, और दो गोल्ड कैसे, एक गोल्ड तो अवनी लेखरा का हो गया निशानेबाजी में, दूसरा गोल्ड भी कल ही आया है, वो आया है सुमित अंतिल का। सुमित अंतिल ने भाला फेंक प्रतियोगिता में इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है, कुछ अड़सठ दशमलव छः छः किलोमीटर का भाला फेंक कर। तो दो स्वर्ण पदक हो गए भारत के खाते में। और कुल पदक की बात करें तो आठ हो गए हैं टोक्यो पैरालंपिक गेम्स में। शुरुआत अच्छी है, देखते आगे कहाँ तक जाते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवनी लेखरा ने जीता है। और अगर उसमें भाला फेंक में बात करेगा तो आप ध्यान रखेंगे सुमित अंतिल नाम याद रखेंगे। क्या नाम याद रखेंगे? सुमित अंतिल, सुमित अंतिल। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने भारत का पहला क्वांटम कंप्यूटर लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने भारत का पहला क्वांटम कंप्यूटर, अगर आपको ध्यान, इसमें देखिए क्वेश्चन में ध्यान से पढ़ेंगे, क्योंकि पहले सुपर कंप्यूटर की बात करें तो वो परम सिद्धि था। पहला सुपर कंप्यूटर कौन था? पहला जो सुपर कंप्यूटर था वो तो सिद्धि था, लेकिन इसने हमसे पहला सुपर कंप्यूटर, पहला क्वांटम कंप्यूटर पूछा है, तो पहला क्वांटम कंप्यूटर जो हो जाएगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा simulator tool kit, simulator tool kit. क्या हो जाएगा? Simulator tool kit, right answer हो जाएगा इसका। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में चर्चा में रहा सीबीडीसी क्या है? चर्चा में रहा सीबीडीसी क्या है? साथियों जानेंगे सीबीडीसी की फुल फॉर्म क्या है। तो सीबीडीसी की फुल फॉर्म होती है central bank of digital currency, central bank of digital currency, central bank of digital currency. चर्चा में क्यों रहा है? चर्चा में ये इसलिए रहा है क्योंकि ना तो ये बड़ी निजी कंपनियों की डिजिटल करेंसी है और ना ही ये वर्ल्ड बैंक द्वारा डिजिटल जारी मुद्रा है, ना ही ये बिटकॉइन का रूप है। ये है आरबीआई की एक वर्चुअल करेंसी है। आरबीआई की एक वर्चुअल करेंसी है। आरबीआई ने अपनी एक वर्चुअल करेंसी, अब वर्चुअल करेंसी बिटकॉइंस और आपकी ये जो सब होते हैं यही सब वर्चुअल करेंसी होती है, जिनको हम क्या है, जिनकी कीमत बहुत ही ज़्यादा होती है और ये कॉइन्स के रूप में काम करते हैं। आरबीआई की वर्चुअल, सीबीडीसी क्या है? आरबीआई की वर्चुअल करेंसी है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, क्रिप्टो अपनाने में भारत दुनिया में किस स्थान पर है? क्रिप्टो अपनाने में भारत दुनिया में दूसरे स्थान पर पहुंच गया है। ध्यान देंगे साथियों, क्रिप्टो अपनाने में भारत दुनिया में किस स्थान पर पहुंच गया है? क्रिप्टो करेंसी के मामले में भारत जो है वो दूसरे स्थान पर पहुंच गया है। अब अब देखते ही होंगे कि आपके मोबाइल फ़ोन्स पर ये बिटकॉइंस और ये सब कॉइन्स विच कुबेर न जाने कितने सारे ऐड आते रहते हैं, तो वो इसी वजह से है क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिला है, लोग इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति यानी कि एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लागू करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? को लागू करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? तो दूसरा राज्य कौन है जानने के लिए सबसे पहले हमें जानना होगा कि पहला राज्य कौन सा था। तो साथियों पहला राज्य हो जाएगा आपका कर्नाटका। कर्नाटक पहला राज्य था राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने का, और जो दूसरा राज्य है वो हमारा राइट आंसर मध्य प्रदेश हो जाएगा। मध्य प्रदेश है जो दूसरा राज्य बन गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने वाला। अब अगर बात करें शिक्षा मंत्री कौन है, तो शिक्षा मंत्री जो अभी प्रेजेंट में है, शिक्षा मंत्री जो प्रेजेंट में है वो आपके धर्मेंद्र प्रधान हैं। धर्मेंद्र प्रधान शिक्षा मंत्री प्रेजेंट में है। और अगर पहले की बात करें तो पहले जो शिक्षा मंत्री थे वो रमेश पोखरियाल थे। कौन? रमेश पोखरियाल थे हमारे जो भूतपूर्व शिक्षा मंत्री थे। और ये धर्मेंद्र प्रधान है, इनके अंतर्गत कौशल विकास मंत्रालय भी आता है। कौशल विकास मंत्रालय और शिक्षा मंत्री दोनों इन्हीं के अंडर में आता है।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, दुनिया के सबसे अधिक ऊंचाई वाले मूवी थिएटर का उद्घाटन किस राज्य में है? दुनिया का सबसे ऊंचा, ध्यान रखेंगे, दुनिया का सबसे ऊंचा स्थान जो है वो भारत में ही है, मूवी थिएटर वाला, वो भारत के लद्दाख में। भारत क्या भारत से बाहर ही है, वो जो हम जो विवादित क्षेत्र है लद्दाख, वहीं पर है। क्या है? दुनिया के सबसे अधिक ऊंचाई वाले मूवी थिएटर का उद्घाटन किस राज्य में है? लद्दाख में। किस राज्य में है? लद्दाख में, जो कि अब हमारा ही है, हमारा पूर्ण अधिकार है, ये आपके यूनियन टेरिटरीज में भी शामिल हो गया है। तो लद्दाख में क्या है, दुनिया के सबसे अधिक ऊंचाई वाले मूवी थिएटर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? लद्दाख में किया गया है। तो साथियों, ये थी current affairs की हमारी क्लास। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों में भी शेयर करें, और इसी तरह के क्वेश्चंस आपको हम डेली आठ बजे प्रतिदिन सुबह आठ बजे प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो हर दिन सुबह आठ बजे आप तैयार हो जाइए, इन क्वेश्चंस को लिख लीजिए अच्छे से। आपकी तैयारी के साथ साथ हमारी भी तैयारी होती रहेगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks to all of you.